हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी में मैं आपके लिए लाई हूँ Pista bread pudding, जो खाने में बहुत ही अच्छी है, बहुत सॉफ्ट है और ठंडी ठंडी ये बहुत अच्छी लगेगी। देखिए Agar agar की वजह से ये बहुत अच्छी सेट हुई है। तो अगर आप भी इसको ट्राई करना चाहते हैं तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे। तो फ्रेंड, यहाँ सबसे पहले मैंने यहाँ पे खुले में Agar agar लिया है। अगर आपको ब्रांडेड वाला यूज़ करना है, अर्बन प्लेटर का या दूसरे ब्रांड का, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और एक बाउल में मैं लूँगी one and half one and half tablespoon agar agar powder और इसको मैं मिक्स करूँगी हाफ कप पानी में। यहाँ मैंने नॉर्मल पानी लिया है और इसको चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गया है। इसी तरीके से मैं इसको अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी। यहाँ मैंने लिए हैं ब्रेड के पीसेस, पांच ब्रेड है ये। आप चार पाँच छः ब्रेड ले सकते हैं और उसको इस तरीके से छोटा छोटा सा हाथ से तोड़ लें और मिक्सी के जार में डालें। और ये थ्री फोर्थ कप मैंने लिया है दूध, इसके साथ मैं इसको अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये अच्छा पिस चुका है, गाढ़ा गाढ़ा। आप चाहें तो ये ब्रेड के जो साइड के ब्राउन वाले पीसेस थे आप उसको हटा सकते हैं, मैंने उसके साथ ही पीस लिया है। अब हम रखेंगे कढ़ाई गरम होने के लिए और उस पर मैं डालूंगी तीन कप दूध। इस दूध में हम मिलाएंगे थ्री फोर्थ कप चीनी। पर मेरा ये एक कप वाला जो मेजरमेंट का कप था ये दूध से गीला हो गया है, तो यहाँ मैं थ्री फोर्थ कप के लिए ये वन फोर्थ का मैंने कप लिया है, इससे मैं नाप के तीन बार चीनी डालूंगी। तो ये हो गया हमारा थ्री फोर्थ कप। और हाफ कप मैं इसमें मिलाऊंगी चॉप्ड वाइट चॉकलेट। और अब गैस की फ्लेम हाई करके इसको हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे ताकि चॉकलेट भी मेल्ट हो जाए, चीनी मेल्ट हो जाए और दूध अच्छे से उबल जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा दूध बहुत अच्छे से उबल गया और इसमें सब कुछ मेल्ट हो गया है। इसमें अब हम मिलाएंगे हमारा Agar agar और ब्रेड वाला मिक्सचर।
और यहाँ मैंने गैस की फ्लेम लो करके उसके बाद ये मिक्स किया है। और अब इसको एक बार अच्छे से मिक्स करके हम एक बार और इसमें उबाल लाएंगे, पर उससे पहले इसको हम अच्छे से आपस में मिक्स कर लेते हैं ताकि Agar agar भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ दो से तीन ड्रॉप सिर्फ पिस्ता एसेंस। यहाँ मैं ओसरो का पिस्ता मिल्क यूज़ कर रही हूँ। ये कलर के साथ आता है और इसकी खुशबू और फ्रेगनेंस, टेस्ट सब कुछ बहुत अच्छा है। तो इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। आप चाहें तो इसके बदले यहाँ पे वनीला एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं, रोज़ में रोज़ एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़े से ही इसमें खुशबू और कलर दोनों ही अच्छे आ जाते हैं। मेरे कैमरे की वजह से आपको इसमें इसका कलर थोड़ा लाइट दिख रहा होगा, पर वैसे इसका कलर ग्रीन में हो चुका है, जैसा पिस्ता का कलर होता है। अब मैं यहाँ गैस की फ्लेम करूँगी ऑफ और इसको हम डालेंगे हमारे रेक्टेंगल टिन में। तो यहाँ जो मेरा टिन है मैं आपको उसका साइज़ बताती हूँ। ये है नाइन बाई फोर और इसकी जो हाइट है वो भी है चार इंच। और इसमें मैंने यूज़ किया है हमारा Baking पेपर ताकि इसको नका निकालने में आसानी हो। और जो हमने अभी इसका ये बैटर बनाया है हमारी Pudding का, उसको मैं डालूंगी इसमें। और अगर आपको इसकी हाइट और ज़्यादा चाहिए, आपका जो ये Pudding है, तो आप इससे छोटा इंच, जो सात इंच का टिन होता है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
और अभी ये बहुत गर्म है तो इसको मैं फ़ैन के नीचे पूरा ठंडा होने के लिए रखूँगी ताकि वो जो भी इसकी गर्माहट है वो बिल्कुल भी ना रहे, पूरा ठंडा हो जाए। उसके बाद हम इसे रखेंगे फ्रिज में तीन से चार घंटे के लिए सेट होने के लिए। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ सेट होने के बाद ये कैसा दिखता है। तो जब तक ये पूरा ठंडा ना हो जाए तब तक इसे फ्रिज में बिल्कुल भी ना डालें। और अगर आपको इसके ऊपर कोई डेकोरेशन भी डालनी है, जैसे अगर मैंने ये pista bread pudding बनाई है, अगर मुझे इसके ऊपर पिस्ता डालने होंगे तो जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे, तब मैं इसके ऊपर कुछ भी डेकोरेशन का सामान डालूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन घंटे हो चुके हैं। इसको मैंने रूम टेम्परेचर पे ठंडा करके उसके बाद फ्रिज में रखा था तीन घंटे के लिए और ये अच्छे से ये जम के सेट हो गया। अब इसको मैं प्लेट में निकालती हूँ। तो ये देखिए Baking पेपर की हेल्प से ये बहुत अच्छे से निकल गया और ये बहुत अच्छा सेट है। अब मैं इसको कट करूँगी पीस में। ये देखिए बहुत स्मूथ और बहुत अच्छे से कट रहा है और बहुत अच्छी इसमें आ रही है पिस्ता की खुशबू। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को एक बार ट्राई करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.